नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर प्रिंसानी फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम लोग रीविव करने वाल है जो कौन 400MG टेब्लेट्स का जो कौन 400MG टेब्लेट्स का यूज क्या होते हैं इसका market prices क्या होता इसका dose क्या होता इसका side effects क्या होते हैं और यह medicine किन patient को देना चाहिए और किन patient को नहीं देना चाहिए जानकारी को शूरू करते हैं दोस्तों जानकारी शूरू करने पहले एक request है यदि आप मेरे चैनल में पहली बार आया हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें क्यांकि ऐसे यूजफुल वीडियो मैं अक्सल लेकर आता रहता हूं जानता हैं जुकौन चाल स्वमजी टेइबलेट के यूजफ के बारे में और ये जानता हैं कि जुकौन टेबलेट का यूजफ कि इन कंडिशन दोस्तो जोकोन टेबलन में फ्लू कोनाजोल साल्ट पाया जाता है और यह एक एंटी फंगल मेडसिन है यह मार्केट में बहुत सारे ब्रांड नेम से अवेलबल होती है जैसे कि यहाँ आपको जोकोन नाम से भी मिल जाती है फ्लू का नाम से भी मिल जाती है यानि बहुत सार ब्रांड नेम से या मार्केट में अवेलेबल होती है अब दोस्तों बात करते हैं इसका यूज के बारे में कि इसका यूज किन कंडीशन में किया जाता है दोस्तों इसका यूज जो है जब हमें क्रोंडिक फंगल infections होते हैं जैसे कि दात, खाज, खुजली वगएरा, इसका बीस हो जाता है, शोराइसिश वगएरा हो जाते हैं, तो इस condition में इस tablet का यूज़ किया जाता है, महिला में vaginal infection की वज़ा से उनके vaginal infection की वज़ाइना में भी iskritMiss Hootie, वहाँ पे खुजलाहट होती है, तो उस condition में भी इस tablet का यूज़ किया जाता है, सेम condition पुर्षों में हो जाते हैं, उन्हें भी गूपटांगों में खुजलाहट मुय सूस होती है, तो उस condition में भी इस tablet का यूज़ बहुत ज्यादी किया जाता है और दोस्तो यह मार्केट में 50MG, 100MG, 150MG, 200MG और 400MG में मार्केट में अवेलेबल होती है तो गैस अब हम जानते हैं जो कोन यानि फ्लू कोना जोल टैबलेट के डोस के बारे में कि इसका डोस पेशेंट को किस प्रकार से दिया जाता है दोस्तो एक adult age वाले बैक्ती में इसका जो dose है वो first dose 200MG का होता है और इसके बाद चौते दिन जो second dose होता है वो 100MG का होता है और जो second dose होता है वो हम हर चौते दिन 100MG का देते हैं और यह maximum दो हफते तक पेशेंट को दिया जाता है तो कैसर तक के side effect का हो सकता है जो को टैबले का side effect का हो सकता है अब बात करते हैं कि जो को टैबले का यूज किनकिन patient को नहीं कर वाया जाता है यदि पेशन्ट को किसी ड्रक से अलर्जी हो जाते है तो उस कंडिशन में इस टैबलेट का यूज नहीं करवाना चाहिए कुछ लोगों को जो कोन और इसके साथ साथ इंट्रा कोना जोल टैबलेट से भी अलर्जी हो जाते है तो उस कंडिशन में भी इस टैबलेट का यूज नहीं किया जाता यदि पेशन्ट को किर्णी में इंफेक्शन वगएरा है तो उस कंडीशन में भी इस टैलेट का यूज नहीं किया जाता है तो पेशेंट को लीवर संम्बंदित कोई होते हैं तो उस सब्सक्राइब 영상 को लाय करें ये पनाराराखे Sometik करें गोथी इस यांकारी आपको फशन्द आई होगं कुल्छ को लाइक और आ Uh आपके मन में कोई doubts ना तो basically आप हमें comment भी कर सकते हैं जैसे मुझे time मिलेगा वज़से मैं आपके comment का जवाब देने के courses करूँगा So guys इस वीडियो में बस इतना ही फिर मिलता हूं मैं अपने next वीडियो में तक तक के लिए पेश्टाप लगए